हेलो नमस्कार मेना नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल के दोस्तो स्वागित हैं विराट कोली को टा च्वेज मास्टर कहा जाता है च्वेज किंग कहा जाता है बहुत सारे एडजेक्टिफ इनके लिए लगाए जाते हैं जाहे तोर पे अब विराट कोली को king भी बोला जाता है लिकर मेरे इसाब से विराट कोली अब king नहीं रहे वो king के भी काफी ज्यादा उपर यानि कि the emperor बन चुके है इसका नाम मतलब होता है राजाओं के भी जो राजा होते है वो बन चुके है समराथ विराट कोली और यह बहुत को सुनने को मिलता है वेराल रंचेस की बात है तो एक आकड़ा आया है और मैंने सोचा कि क्यों ना यह आकड़ा आप सारे फैंस को बताया जाए विराट कोली ने ODI में बहुत सारे successful रंचेसे उन्हों किये हुए है और बहुत सारी यादगार उन्होंने पारिया के इन फैक्ट मेरे लिए जो सबसे जादा यादगार उनकी पारी आती है वो एक सो होबाट में जो उन्होंने एक इनिंग्स खेली थी वो फिर पाकिस्तान के अगेंस जो 183 रंग की पारी खेली थी वो बहुत सारी ऐसी इनिंग्स है और मैं आपको बता दू कि उनका आकड़ कुछ इस तरीके सो होता है कि अब तक विराट कोली ने सक्सेस्फुल रंच जिसमें टीम इंडिया ने मुकाबला जीता है 95 इनिंग्स में 5691 रंग कूटे है 90 का एवरेज है यानि कि जब भी विराट कोली ने इंडिया को मैच जीता है उसमें कम से कम 90 रंग उन्होंने और स 24 अर्देश्ट तक विराट कोली के बल्ले से निकला है एक और आकड़ा है इसी मैं आपको बता देता हूँ जब चेज करते हुए विराट कोली ने कितने रंज बना है जिसमें टीम इंडिया को हार का भी सामना करना पड़ा है तोटल ओवराल अभी तक जो है एक सो बाबन इनिंस जो है विराट कोली ने खेली है 7,794 रं विराट कोली ने बना है 65 कम का अनले एवरेज हो जाता है और 2700 विराट कोली ने लगा है 33 दफा नौट आउट विराट कोली रहे है एक दफ़ा ऐसा रहा है विराट कोली जब वो क्रिश पर ठीके रहा है अंतक और टीम इंडिया को मैचेज नहीं जीता पायते हैं सिर्फ एक ही दफ़ा ऐसा हुआ है तो 40-50 भी इस दो राट उन्होंने लगाए हुआ है इसके अलाबा ये वर्ल्ड कप विराट कोली के लिए बहुत सही जा रहा है सबसे ज़्यादा रन बनायाने वाले बाज बन गे और टॉप टू में वो है रोहिश शर्मा और विराट कोली टीम इंडिया के लिए विराट कोली के लिए रोहिश शर्मा के लिए हमारे बॉलर्स के लिए सब के लिए फिलाल अच्छे दिन चल रहा है और 20 सालों के बाद हम लोगों ने नीजलेंड को ठोका है यानि कि उनको हराया है और ये भी एक बहुत बड़ी अचिम्मेंट है लोगों ने जीत हासिल किये टोटल 10 पॉइंट है टीम इंडिया के और अब दो और मैचेज हम लोगों को जीत रहा है उसके बाद सेमिफाइनल के टिकट जो है हम लोग कटा लेंगे बहुत असान तरीके से तो अभी तो सब कुछ अच्छा चल रहा है इसलिए सब कुछ अभी भी सुधार की उन्जाइश है जैसे कि आज जो है माल लेते हैं और फिल बहुत ज्यादा कम जोड़ थी मतलब खराब थी तो हम लोगों ने क्याचेज बहुत छोड़े बट ओवर ज्यादा कुछ कीड़े निकालनी की ज़रूरत नहीं श्रेसे के बल्ले से रंस हम लो टीम का यह जो जीत का कार्मा है वो चलता रहे और हम लोग मैचे जीते रहें वर्ल कप हमी लोग उठाएगे जय ही जय वारत